चीन ने पूर्वी लदाक में ही नहीं बलकि उत्री लदाक में भी भारतिय दावे वाले शेत्र में गुस्पैट की है सेना की तरफ से हाला कि इस बारे में कुछ नहीं कहा गया है लेकिन मीडिया में आई उग्रह की तस्वीरों से साफ दिखता है कि डेप सांग सेक्टर में चीनी सेना की उपस्तिती देखी गई है यहां उसने कुछ स्ताई निर्मान किये है और टेंट भी लगाए हैं साथ ही दो सडके भी बनाई है लेसी के निकट चीनी सेनिकों की उपस्तिती बड़ी है जिसके बाद भारत ने भी अपने सेनिक बढ़ाए है गलवान घाटी में हुए खूनी संघर्ष के बाद एक तरफ चीन से तनाव कम करने को लेकर सेनिय एवं कुट निदिक स्तर पर वारताएं चल रही है वहीं यह नया खुला साथ चिंता पैदा करता है सूतर का कहना है कि यह तस्वीरे जून महीने की है तथा इसके बाद भारते सेना ने भी अपनी उपस्तिती थी उस इलाके में बढ़ा दी है बड़े पैमाने पर भारते सुरक्षा बलो की वहां मौजूर की है समझोते का उलंगन सूतर के अनुसार टेप सांग सेक्टर अदौलत बेग ओल्डी से पूर्व की दिशा में है तथा लदाप का यह उत्री लाका है हलाकि ये घटनाएं 22 जून से पहले ही है पता देगी 22 जून को लेटनेंट जनरल स्तर की वारता में पूर्वी लदाप में टकराव वाले स्तानों से तनाव कम करने पर सहमती हुई है लेकिन यह टकराव का नया मूर्चा है चीनी सैनिकों की उपस्तिती बढ़ रही सूत्रों का यह भी कहना है कि एलेसी के निकट चीनी सैना की उपस्तिती लगातार बढ़ रही है हलाकि वे चीनी शेत्र में ही मौजूद है रक्षा विशेशग्यों ने चिन्ता जाहिर की है कि जब एक तरफ चीन शान्ति की बात कर रहा है तो दूसरी तरफ सेना की उपस्तिती क्यों बढ़ा रहा है संक्रमित मरीजों की तलाश के लिए राज्य सरकारे अब दिल्ली की तरच पर टेस्ट दुगना करने की तयारी कर रही है आंद्रपरदेश सरकार ने अगले 90 दिन में घर घर जाकर सबका टेस्ट करने का एलान किया है ऐसा करने वाला आंद्रपरदेश पहला नाचे होगा वही महराश्ट, यूपी, हर्याना, चत्तिसगर और गुजरात में बड़ी संक्या में रैपिड एंटिजन टेस्ट शुरू हो गया है पशिब मंगाल और जारखंड ने भी तुरंत टेस्ट की संक्या बढाने का निर्देश दिया है आंद्रपरदेश की सरकार शुरू से ही आकरमक टेस्टिंग, मरीदों से जुड़े लोगों की तलाश और संक्रमितों का समय पर इलाज करने में जुटी हुई है गंभीर मामलों के लिए नीजी अस्पतality को कोविड अस्पताल बना दिया गया है और दूसरे अस्पतालों को हलके लक्शन वाले मरीजों के लिए कोविड केर सेंटर में तबदील कर दिया है करोना वाइरस को मात देने के लिए दुनिया में करीब 120 वैक्सीन पर काम चल रहा है लेकिन चार वैक्सीन ऐसी है जो लगभग आखरी चरण में है इन में एक अमेरिका, दो ब्रिटेन और एक चीन में तयार हो रही है करोडो खुराक के लिए अमेरिका ने एस्टरजेनिका से 1.2 अरब डॉलर का अनुबंद किया वैक्सीन बनाने के दौर में आक्सफोर्ड उनिवरसिटी और एस्टरजेनिका कमपनी सबसे आगी है इनकी वैक्सीन AZD1222 से दुनिया को काफी उमीद है इसलिए यूरोप के कई देश इस पर मिलकर काम कर रहे है अब तक दो चर्णों में यह सफल साबित हुई है और अब 800 लोगों पर इसका ट्राइल हो रहा है इंपीरियल कॉलेज लंडन के विज्यानिक भी एक वैक्सीन पर काम कर रहे है मंगलवार को वैक्सीन का मानब परिक्शन शुरू हुआ और चोटी खुराग एक इंसान को दी गई कॉलेज की ओर से जारी बयार में कहा गया कि वैक्सीन लेने वाला व्यक्ती बिलकुल स्वस्थ है लगातार 19 वे दिन भी पैटरोल डीजल की कीमतों में बढ़ातरी हुई है अब राजधाने दिल्ली में एक लीटर डीजल का दाम 80 रुपए के पार चला गया है वहीं यहाँ पैटरोल डीजल से सफता है गुरुवार 25 जून को दिल्ली में एक लीटर पैटरोल की कीमत 16 पैसे बढ़कर 89.92 रुपए हो गई है वहीं 14 पैसा प्रती लीटर डीजल महंगा होकर अब 80.02 रुपए पर पहुँच गया इंडियन ओयल की वेबसाइट के मताबिक 25 जून 2020 को दिल्ली, मुंबई, कॉलकत्ता और चन्नाई में डीजल और पैटरोल की रेट इस प्रकार रहे दिल्ली में पैटरोल की रेट 89.92 और डीजल के 80.02 रहे मुंबई में पैटरोल की रेट 86.07 और डीजल के 78.14 रहे चन्नाई में पैटरोल की रेट 83.18 और डीजल के 77.29 रहे कॉलकत्ता में पैटरोल की रेट 81.61 और डीजल के 75.18 रहे ओयल मार्केटिंग कम्पनिया कीमतों की समिक्षा के बाद रोजाना पैटरोल और डीजल के रेट तैय करती है इंडियन आइल और भार पेट्रोलियम और हंदोस्तान पेट्रोलियम रोजाना सुभे छे बजे पेट्रोल और डीजर की दरों में संचोधन कर जारी करती है अमेरिका ने बुदवार को कहा कि पाकिस्तान ने 2019 में आतंगवाद की विद पोशन को रोकने और उस साल फरवरी में हुए पुलवामा हमले के बड़े पैमाने पर हमलों को रोकने के लिए भारत के इंदर आतंगवादी सम्हों के खिलाफ मामूली कदम उठाए लेकिन वह अब भी शेतर में सक्री आतंगवादी सम्हों के लिए सुरक्षित पनागाब बना हुआ है विदेश मंतराले ने कहा कि अमेरिकी राश्टरपती डुनाल टरम्ब दुवारा पाकिस्तान को दी जाने वाली अमेरिकी सहायता पर जनवरी 2018 में लगाई गई रोग 2019 में भी परभावी रही उसने कहा कि पाकिस्तान ने आतंगवाद के विद पोशन को रोखने और जैशे मुहमद दुवारा पिछले साल परवरी में जमु कश्मीर में भारती सुरक्षा बलों के काफिले पर किये गए आतंग की हमले के बाद बड़े पैमाने पर हमले से भारत के इंद्रिद आतंग के खिलाफ करवाई की मंतराले ने कहा कि हलाकि पाकिस्तान शेतर में केंद्रिद अन्य हातंगवादी संगठनों के लिए सुरक्षित पनगहाब बना हुआ है इस वीडियो में इतना ही मैं कोमल पंजाब केस्टी दिली से अगर आपको हमारी एक खबर जानकारी पूर लगे कर दो कर दो